हेलो दोस्तों, आज django में हम लोग देखेंगे कि हम लोग अपने मॉडल क्लास को कैसे रजिस्टर कर सकते हैं django के बिल्ट इन एडमिन पैनल में या फिर एडमिन इंटरफेस में। तो मेरे पास एक प्रोजेक्ट है CH25 नाम से, एक मैंने बनाया पहले वर्चुअल एनवी, फिर इसको एक्टिवेट किया, then मैंने इसमें django install किया, then मैंने django का प्रोजेक्ट बना लिया CH25 से और इसमें एक एप्लीकेशन बना लिया स्टूडेंट नाम से। आप लोग देख सकते हैं मैंने स्टूडेंट को यहाँ पर रजिस्टर भी कर दिया, मतलब इंस्टॉल भी कर दिया है। इतने से कुछ काम कर लिया मैंने। और इसमें हम लोग बनाते हैं एक, अभी मैं आपको पहले दिखाता हूँ। देखिए अभी क्या है, अभी हमारे पास इसमें, अगर मैं इसको पहले रन करता हूँ, python manage.py run server, तो हमें क्या मिलता है, हमें एक एडमिन पैनल मिलता है। यहाँ पर हम लोग जाते हैं और यहाँ से हम लोग करेंगे /admin, तो हमें एक एडमिन पैनल मिलता है जहाँ पर हम लोग इंटर कर सकते हैं, मतलब हम लोग लॉगिन कर सकते हैं। बट लॉगिन करने के लिए हमें क्या चाहिए, सुपर यूजर। तो सुपर यूजर पहले क्रिएट कर, तो मैं इसमें करता हूँ CLS। अब सुपर यूजर क्रिएट करने से पहले आपको माइग्रेट करना पड़ेगा। अगर आप माइग्रेट नहीं करते हैं तो आपको एरर मिल जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ, एक वो एरर भी आपको एक बार दिखाता हूँ। अगर आप यहाँ पर करते हैं अभी क्रिएट सुपर यूज़र, यानी कि आपने माइग्रेट नहीं किया, कोई टेबल वगैरह आपका बना नहीं, तो डेटा आपका रहेगा कहाँ, और उससे पहले आप सुपर यूज़र क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। अगर नो सच टेबल, तो पहले टेबल जनरेट कर लो। उसके लिए हमें करना है माइग्रेट या फिर make migration, make migrations, no change detected, उसके बाद माइग्रेट, माइग्रेट की प्रेस करते हैं। अभी हमारा ऑथ यूज़र नाम का टेबल भी क्रिएट हो गया होगा, जो कि आप चाहें तो यहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ से आपको दिख जाएगा ऑथ यूज़र टेबल क्रिएट किया। अब यहाँ पर हमारा डेटा सेव होगा सुपर यूज़र का। तो उसके लिए आप रन कीजिए python manage.py create super user, enter key press करते हैं, हमारा यूज़र रूट होगा और ये हम लोग example.com देते हैं, पासवर्ड भी रूट और फिर अगेन पासवर्ड रूट। ये टाइप होता हुआ नहीं दिखेगा, बट ये टाइप हो रहा है, आपको टाइप करना है, इंटर की प्रेस करना है। वाइल एक इंटर की प्रेस किया, ये हमारा क्रिएट हो गया। तो आपको सिंपली सर्वर रन करना है, python manage.py run server, enter key press किया। और जब आप यहाँ आते हैं इसके ऊपर रिफ्रेश करेंगे आप और यहाँ पर लॉगिन करते हैं रूट और फिर पासवर्ड रूट, इंटर की प्रेस कीजिए, फिर लॉगिन हो जाता है। तो यहाँ आपको दो मॉडल रजिस्टर होकर दिखते हैं पहले से, जो कि इस एप्लीकेशन से बिलोंग करते हैं। बट अगर आप खुद का मॉडल बनाते हैं, मॉडल क्लास आपका खुद का है, तो उसको कैसे यहाँ पर दिखा सकते हैं वही आज हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पर दिक्कत दिखाता हूँ मैं। पहले एक हम लोग बनाते हैं मॉडल क्लास, जिसे हमने पिछली बार बनाया था बिल्कुल वैसे ही। तो मैं यहाँ से कॉपी करना चाहूँगा इसको, ये यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर सो करते हैं क्लोज। और आइए स्टूडेंट नाम के इस एप्लीकेशन में यहाँ से मॉडल VI file, और जब मैंने कॉपी किया तो उसको मैंने पेश किया। सिंपल सा हमारा मॉडल है, एक प्रोफाइल नाम का मॉडल बना रहा हूँ मैं, नेम सिटी और रोल नाम से, और नेम ईमेल सिटी एक और रोल नाम से बना लेते हैं। यहाँ पर हम लोग रोल लिखते हैं और ये इंटीजर होगा, इंटीजर फील्ड, और इसमें कोई मैक्स लेंथ नहीं होता। सो इतना हमने बना लिया, नेम ईमेल सिटी और रोल, और रोल को थोड़ा सा ऊपर कर लिया, ये हो गया। अभी इसका हमें क्या चाहिए, इसका हमें क्रिएट करना पड़ेगा माइग्रेशन फाइल, तो मेक माइग्रेशन करना पड़ेगा, फिर माइग्रेट करना पड़ेगा, तो हमारे जाके क्रिएट होता है। इसको करते हैं स्टॉप। Then आपको मेक माइग्रेशन चाहिए, तो मेक माइग्रेशन किया, देखिए हमारा माइग्रेशन फाइल क्रिएट हो गया, यानी कि एसक्यूएल क्वेरी जनरेट हो चुका है। अब एसक्यूएल क्वेरी को एग्जीक्यूट करवाना है, उसके लिए माइग्रेट करेंगे, ये माइग्रेट भी होगा। जैसे ही माइग्रेट होता है वैसे ही हमारा ये प्रोफाइल नाम से एक टेबल क्रिएट हो गया, जो कि आप देख सकते हैं डीबी। यहाँ पर आकर देखिए आपको देखिए स्टूडेंट अंडरस्कोर प्रोफाइल, तो ये हमारी जो कि डेटा खाली है। अभी ये जो अपने मॉडल क्रिएट किया अपना खुद का मॉडल, ये अगर आपको एडमिन पैनल में देखना तो कैसे देख सकते हैं, यही ये जो मॉडल आपने क्रिएट किया इसको एडमिन पैनल में कैसे देख सकते हैं वही देखना है। अभी अगर आप एडमिन पैनल में जाते हैं, यहाँ python manager py run server किया हमने, इंटर की प्रेस करते हैं, यहाँ कर हम लोग इसको रिफ्रेश करते हैं, देखिए हमें कहीं भी नहीं दिखता अपना जो मॉडल हमने क्रिएट किया हुआ कहीं भी नहीं दिख रहा, बस दो ही दिख रहे हैं। तो जो हमने अपना मॉडल क्रिएट किया हुआ मुझे यहाँ पर लेकर आना था, उसके लिए मुझे अपने इस मॉडल क्लास को रजिस्टर करना पड़ेगा एडमिन इंटरफेस में। कैसे करते हैं उसके लिए आपको जाना है admin.py file. अब एक नया फाइल आ रहा है admin.py file, ये वाली फाइल। यहाँ पर आकर आपको अपना कोड लिखना, पहले आपको अपना मॉडल इंपोर्ट करना है, तो फ्रॉम स्टूडेंट डॉट क्या है मॉडल्स इंपोर्ट, क्या नाम रखा था प्रोफाइल, तो प्रोफाइल लिख देना है। Then simply यहाँ पर आकर आपको लिखना है एडमिन डॉट, ये जो एडमिन ऑलरेडी इंपोर्ट है उसमें से एडमिन में जाना है साइट, और यहाँ पर आपको अपना साइट लिखना है, तो आपको यहाँ पर लिखना है रजिस्टर। Then यहाँ पर आपको ना मॉडल क्लास का नाम लिखना है, तो इस तरीके से ये एज it is लिखिएगा admin.site.register, और बस यहाँ पर आपको अपना मॉडल क्लास का नाम, जैसे ही आप ये लिखते हैं सेव किया, सेव करने के बाद यहाँ पर आते हैं आप इसको रिफ्रेश करते हैं तो आपको यहाँ पर दिख जाता है अपना जो भी मॉडल क्लास है वह रजिस्टर होकर। स्टूडेंट यहाँ हमारे एप्लीकेशन का नाम है और जो हमारा टेबल है वह है प्रोफाइल। तो जब आप प्रोफाइल लिखते हैं, यहाँ पर आपको ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा कि अपने प्रोफाइल लिखा है या फिर मॉडल क्लास का नाम अपने प्रोफाइल लिखा है, इसमें एस लगा हुआ होकर आपको यहाँ पर दिखता है। देखिए प्रोफाइल्स, इसमें इसी तरीके से यहाँ पर यूज़र बना होगा जिसको यूज़र्स यहाँ दिखाया जा रहा है, यहाँ ग्रुप बना होगा जिसको ग्रुप्स दिखाया जा रहा है। इसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं, बट अभी के लिए देखिए कि जो डिफॉल्ट आता है वो एस लगा हुआ आपको दिखता है। अब जो काम आप यहाँ पर करते थे इस टूल का यूज़ करके, जो DB3 हमारा था, इस टूल का यूज़ यहाँ से डेटा इंसर्ट करना हो या फिर देखना हो कि क्या डेटा है या नहीं, अब यहाँ पर आपको आने की आवश्यकता नहीं है। बस आप सिंपली आप एडमिन इंटरफेस में रजिस्टर कर दिया। अब यहीं से आप अपने प्रोफाइल में जा सकते हैं, यहाँ पर आपको ऐड करना हो प्रोफाइल तो ऐड कर सकते हैं। इसमें आपको एक ऐड करके दिखाता हूँ, लिखा सोनम नाम 101 रोल, यहाँ पर ईमेल sonamexample.com, city मैंने दे दिया इसका रांची, और सेव किया तो सोनम एक डेटा देखिए ऐड हो गया। इसमें क्लिक करेंगे सोनम का डेटा आपको ऐड होकर मिल जाएगा, मतलब है ऐसा दिख रहा है। एक और ऐड करते हैं, यहाँ से मैंने ऐड किया राज, और ये किया 102 और raj@example.com, city Bokaro, और सेव किया तो दो डेटा हमें दिख रहा है, ऑब्जेक्ट 1 ऑब्जेक्ट 2, इसी से दो ऑब्जेक्ट हमें दिख। तो अगर ये ऐड करने की बात होती है, ऐड करने के अलावा भी आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आपको डिलीट करना तो डिलीट कर सकते हैं, या फिर एडिट करना है तो एडिट कर सकते हैं। जैसे सोनम की जगह सोनम कुमारी आपको करना है तो वह चेंज कर सकते हैं, या यहाँ पर भी डिलीट का बटन है, तो ये सारा काम आप कर सकते हैं यहीं से। अब आपको उस एडमिन DB3 वाले इसमें आने की आवश्यकता नहीं है, बस एडमिन पैनल से आपका सारा काम। बस आपको क्या करना है, एक लाइन ये लिखना है, एक ये वाला इंपोर्ट करने का और एक ये, बस दो लाइन आपने लिखा तो आपका ये जो मॉडल क्लास होता है, ये वाला क्लास, ये ऐड हो जाता है आपके एडमिन पैनल में। और यहाँ से बाकी का सारा काम आप करते जाइए, आपको दिखता जाएगा। तो इसमें एक क्या दिक्कत होती है कि यहाँ पर ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दिखता है, बट यहाँ पर कुछ ऐसा आइडेंटिकल नहीं दिख रहा कि हम लोग इसमें से पता लगा सकें कि ये सोनम का डेटा है। जैसे दो डेटा हमारे पास है, तो कौन सा सोनम का कौन सा राज का मैं पूछूँ, जिसने कभी भी इसको खोल के नहीं देखा तो उसको पता नहीं चलेगा। तो आप चाहे तो इसको चेंज कर सकते हैं। इसको चेंज कैसे करते हैं, इसको ह्यूमन रीडेबल कैसे बनाते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। उसके लिए हम लोग str method एक मिलता है हमें, जिसका हमें यूज़ करना है अपने मॉडल में। अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो आप अपने मॉडल का ह्यूमन रीडेबल रिप्रेजेंटेशन बना सकते हैं, जो कि ज़्यादा बेहतर होगा हमारे समझने के लिए। कैसे क्रिएट करना है वह देखिए, आपको अपने मॉडल सर्टिफाइड फाइल में आना है, अपने मॉडल क्लास के अंदर ही रहना है और यहाँ पर एक मेथड डिफाइन करना होता है। लिखिए def underscore underscore str फिर अंडरस्कोर अंडरस्कोर दो अंडरस्कोर, और यहाँ पर आपको मिलता है सेल्फ। Then आप यहाँ पर रिटर्न करेंगे, रिटर्न सेल्फ डॉट, क्या आप इसमें देना चाहते हैं, क्या आप फील्ड नेम कौन सा, या फील्ड नेम दे सकते हैं, नेम, रोल, ईमेल, सिटी या फिर आईडी, ये सारी चीज़ें आप दे सकते हैं। जैसे मैं नेम देना, मैंने नेम दे दिया। जैसे नेम देते हैं तो क्या होगा कि जहाँ आपको ऑब्जेक्ट दिख रहा था वहाँ पर इससे जो रिटर्न मिलेगा, इससे रिटर्न क्या मिलेगा, नाम मिलेगा, वह नाम आपको दिखेगा। मतलब यहाँ पर आइए, आप इसको रिफ्रेश करेंगे आप तो आपको अब दिखेगा नाम। तो आपको पता चलता है यहीं से कि हाँ ये इसमें राज का डेटा देखने को मिलेगा, इसमें सोनम का डेटा देखने को मिलेगा। तो उसी के ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं दिखता। इसको आप चेंज भी कर सकते हैं। हो सकता है कि आपको नाम से नहीं देखना, आपको देखना है रोल से, तो आप यहाँ पर रोल कर लीजिए। रोल किया मैंने, रोल करने के बाद यहाँ पर आते हैं, फिर इसको रिफ्रेश करते हैं। तो देखिए एक बार जब आप रिफ्रेश करते हैं, हाँ ये मुझे दिखाना था, एक बार रिफ्रेश करते हैं कि नॉन स्ट्रिंग टाइप इन, ऐसा क्यों हो भाई? ये तो हमने तो अभी देखा कि एग्जाम्पल काम करा, तो मैं एक बार फिर से इसमें ईमेल दिया मैंने, तो देखिए ईमेल से काम कर रहा है, ईमेल से काम कर रहा है। वापस से नेम देते हैं, नेम से भी काम कर रहा है, और सिटी देखते हैं, सिटी दिया, सिटी से भी काम कर रहा है, लेकिन काम नहीं कर रहा है किससे, रोल से, रोल से काम नहीं कर रहा। या फिर अगर मैं यहाँ पर आईडी देता हूँ, आईडी, और इसमें रिफ्रेश किया तो आईडी से भी काम नहीं कर रहा। तो इन सब चीज़ों से मतलब इंटीजर से इसको प्रॉब्लम है। तो हम लोग इसमें क्या कर सकते हैं, सॉल्यूशन इसका क्या, इसका सॉल्यूशन ये है कि आप इसको टाइप कास्ट कर दीजिए, जो इंटीजर इसको स्ट्रिंग में बदल दीजिए। जैसे रोल का ही अगर हम लोग एग्जाम्पल लें, रोल मैंने लिखा है यहाँ पर, अभी इससे तो आपको दिख नहीं रहा था रोल से, ये कह रहा है कि रोल हमारा इंटीजर है तो नॉन स्ट्रिंग है, इसी वजह से दिख नहीं रहा, तो ये रिटर्न नहीं करता, ये सिर्फ स्ट्रिंग ही रिटर्न करता है। ये जो मेथड है ये स्ट्रिंग रिटर्न करता है, कोई इंटीजर नहीं करता। और रोल हमारे यहाँ इंटीजर है, तो इसको आप टाइप कास्ट कर सकते हैं। उसके लिए आप इसमें लिखिए str button parenthesis, आप इसमें मतलब छोटी ब्रैकेट, और इसमें आप ये डाल दीजिए, ये स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर आपका ये काम करना शुरू कर देगा। रिफ्रेश कीजिए, देखिए काम कर रहा है। आप इसमें क्लिक करेंगे, इसके अंदर आप डेटा में जा सकते हैं, इसके अंदर क्लिक करेंगे, इसके अंदर भी जा सकते हैं। तो ये ध्यान रखना है, जब आप इंटीजर रिटर्न कर रहे होते हैं तो उसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके आपको करना पड़ेगा, वरना आपको उसी तरीके का एरर देखने को मिलेगा। अब एक और मैं आपको मॉडल दिखाता हूँ, इसी में हम लोग क्रिएट करते हैं। प्रोफाइल, स्टूडेंट में प्रोफाइल हो गया, हम लोग यहाँ पर रिजल्ट क्रिएट करते हैं। तो रिजल्ट रिजल्ट में हम लोग देते हैं, मैंने दिया क्लास, कौन सी क्लास का है, और क्लास है हमारा एक रिजर्व कीवर्ड, इसी वजह से ये ले नहीं रहा, तो हम लोग देते हैं इसमें STU class मैंने इसका नाम रख दिया, और यहाँ पर मैं मार्क्स नाम रख देता हूँ, बस दो ही रखते हैं, इतना कुछ करने की आवश्यकता नहीं। ये कैरेक्टर में चला जाएगा और इंटीजर में चला जाएगा। और यहाँ पर आप STU class या फिर मार्क्स जो भी देना चाहें उसके बेस पर दे सकते हैं। तो मैं STU class में देता हूँ। क्लास आपका इंटीजर भी हो सकता है, 1 क्लास 2 क्लास 3 क्लास, या फिर आप उसको लेटर में भी लिख सकते हैं, जैसे मर्जी वैसे लिख लीजिए। ये क्या अभी ये मॉडल क्रिएट किया हमने तो ऐसे तो नहीं मिलेगा, इसका हमें मेक माइग्रेशन माइग्रेट करना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। तो वापस से मेक माइग्रेशन किया और फिर माइग्रेट हो गया। अभी ये यहाँ पर दिखेगा नहीं, इसको सर्वर रन कर लिया जाए पहले। ये सर्वर रन किया तो क्या ये यहाँ पर ऐसे इतना करने से क्या दिख जाएगा? नहीं, नहीं दिखेगा, सिर्फ प्रोफाइल दिख रहा हमारा। अभी जो हमने क्रिएट किया रिजल्ट वह नहीं दिख रहा। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, admin.py file में आकर वापस से यहाँ पर पहले एक रिजल्ट जो हमारा था उसको इम्पोर्ट करना है। Then यहाँ पर आपको रिजल्ट इस तरीके से इसको भी रजिस्टर करना है। जैसे रजिस्टर किया, यहाँ आकर रिफ्रेश करेंगे, आपको यहाँ पर दिख जाएगा रिजल्ट। तो ये एक एप्लीकेशन का नाम है, उसके अंदर जितने भी मॉडल होते हैं, यानी कि ये जो हमारे एप्लीकेशन स्टूडेंट, इसके मॉडल.py फाइल में जितने भी हमारे मॉडल बनेंगे वो सारे के सारे आपको कैटेगराइज होकर कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। अगर कोई और एप्लीकेशन बनाते हैं तो फिर से एक नया कैटेगरी यहाँ पर शुरू होगा और उसके अंदर जो मॉडल.py फाइल में एप्लीकेशन बनेंगे, एप्लीकेशन नहीं मॉडल बनेंगे, वो सारा मॉडल आपको उसके अंदर में देखने को मिलेगा। तो ये पूरा इसमें कैटेगराइज करने का पूरा सीन है। ओके, तो बस यहाँ पर आपको एक लाइन लिखना है और आपका ये चला जाता है। अब इसमें आपको डेटा एंट्री करना है तो आप डेटा एंट्री यहाँ से कर लीजिए, रिजल्ट में जाइए और यहाँ पर ऐड रिजल्ट में ये कैरेक्टर है, ये नंबर है, ध्यान रहे, तो आप अपना एंट्री करते जाइए और आप उसको देख पाएंगे। और यहाँ पर रिटर्न मिलेगा, मैं आपको करके दिखाता हूँ ना। ये 6th मैं लिख देता हूँ और ये मार्क्स है 10, फिर ये पता नहीं ऐसा मैंने क्यों लिखा है, बट फिर भी ठीक है, एग्जाम्पल के तौर आपको क्लास यहाँ पर 6th दिख जाता है because आपने यहाँ पर ये लिखा होगा STU class. अगर मार्क्स के साथ देखना है तो मार्क्स के साथ भी आप देख सकते हैं, आपको बस चेंज करना पड़ेगा। तो यह है दोस्तों कि किस तरीके से आप अपने मॉडल को रजिस्टर करेंगे अपने एडमिन इंटरफेस के लिए, और साथ में एक ह्यूमन रीडेबल रिप्रेजेंटेशन लिखेंगे अपने मॉडल के लिए, जिससे कि आप इसको ठीक तरीके से यहाँ पर देख सकें और एक ह्यूमन रिप्रेजेंटेशन के तौर पर यहाँ पर इसको डिस्प्ले कर सकें। आज के लिए इतना ही है। नेक्स्ट वीडियो में आपको मॉडल दिखाऊंगा, मॉडल एडमिन कैसे बनाते हैं, आप इसको और बेहतर तरीके से रिप्रेजेंट कर पाएंगे यहाँ पर, लेकिन वो आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। इस वीडियो के लिए इतना ही है। प्लेलिस्ट में आना है और इसको फॉलो करना है। चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना। इस वीडियो को देखने के लिए सबका बहुत बहुत धन्यवाद।